Hello aspirant, welcome to B P S C Gyan. तो आज थोड़ा लेट हो गया न्यूज़पेपर डिस्कशन लाने में, लेकिन कोई नहीं। आज जो भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स है उनमें से हमें क्या जानना है, क्योंकि आज का जो पूरा न्यूज़पेपर देखिएगा, ये आज है दो फरवरी दो हज़ार चौबीस। आज the Hindu newspaper पूरा आपको दिखेगा बजट से, इंटरिम बजट इनफैक्ट उससे कवर पूरा आप देख रहे हो। तो हमें कुछ पॉइंट चीज़ें क्या आज के आर्टिकल से जानना है हमारे एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से, ठीक है। अब आपको ज्ञानी बनना तो वो अलग बात है, आप पूरा कुछ भी पढ़ सकते हो, लेकिन अगर हम जहाँ तक देखें हमारे B P S C exam perspective से हमें क्या पढ़ना है तो वो आज हम जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम आते हैं, आपको यहाँ पे हेडिंग दिखता है क्या, पफ्ड अप पोल रेडी। क्या मतलब पफ्ड अप होता है सेटिस्फैक्शन, सेल्फ सेटिस्फैक्शन टाइप आप कह सकते हो। जैसे आ, आप कोई दौड़ लगा रहे हो और दौड़ लगाते हुए अच्छा आपने आपको जितना दौड़ना था, कवर करना था, वो कवर कर लिया और आप उस टाइम बोल रहे हो कि हाँ फाइनली हमने कर लिया। इस तरह का जो एक्सप्रेशन है ना, that is puffed up, जो आपने बोल दिया। तो ये पोल रेडी ऑब्वियसली ये जो बजट है वो इलेक्शन से थोड़ा मोटिवेटेड है, ऑब्वियसली रहेगा, ठीक है। तो क्योंकि दो हज़ार चौबीस है इलेक्शन ईयर, यानी कि लोकसभा का इलेक्शन होने वाला है इस साल, मे बी ये अप्रैल मई में हो, ठीक है। उससे पहले जब भी जिस साल लोकसभा रहता है उससे पहले जो बजट आ रहा है उसको हम इंटरिम बजट कहते हैं। और जब हम ये पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे आ रहा है finance minister Sitharaman presenting her sixth union budget and her first interim budget. जो सीतारमन है, Nirmala Sitharaman, finance minister of India, ये छः बार यूनियन बजट पेश कर चुकी हैं, लेकिन इनका इंटरिम बजट जो है वो पहली बार है। तो एक तो वर्ड हमें जानना होगा यहाँ से, इंटरिम वर्ड उठाना होगा हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से, जो कि करेंट का ही है, ठीक है। ये जो इंटरिम बजट है ये करेंट के साथ साथ आपका ये स्टेटिक पार्ट भी हो जाता है। तो एक तो हम एंटरिंग इंटरिम बजट जो है उसको कवर करेंगे, उसको मतलब पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा, और आप अगर आगे आते हो यहाँ पे, While broad, broadly sticking to her assurance that this twenty twenty-four twenty-five budget would be vote on account without spectacular announcements. एक हमारे पास टर्म्स आ जाता है vote on account, interim budget और जनरल बजट या फिर क्या है फुल फ्लेज बजट। इन सब ये सब टर्म्स क्या हैं इसको हम क्लियर करेंगे, ये देखेंगे। और साथ में यहाँ पे है कि three hundred units of free power a month for one crore household through rooftop solar solution. तो solar power Suryoday, prime minister Suryoday Yojana के तहत रूफटॉप सोलर पावर लगने से तीन सौ यूनिट्स फ्री बिजली का इस्तेमाल आप कर पाओगे। ये चीज़ें यहाँ पे बजट में कही जा रही है। तो पहले तो हम interim budget समझ लेते हैं, वोट ऑन अकाउंट समझ लेते हैं, फिर इस आर्टिकल में आगे क्या क्या है हमें हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से जानने के लिए वो जानेंगे। तो आप कह सकते हो कि अगर ये इलेक्शन ईयर नहीं होता तो हमारे पास फुल फ्ले फ्लेजेड बजट होता, ठीक है, जिसको हम जनरल बजट भी कहते हैं। लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, हम तो जनरल बजट कहते हैं, लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आर्ट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल एक सौ बारह जो है वो डील करता है the union of the year is referred to as the annual financial statement. यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बजट वर्ड टर्मिनोलॉजी कहीं पे लिखा हुआ है, कोई आर्टिकल दिया गया है, तो जी नहीं। हमारा दिया गया है आर्टिकल एक सौ बारह में एनुअल फाइनेंस स्टेटमेंट, यानी कि हर साल एनुअल फाइनेंस स्टेटमेंट हमारी सरकार जारी करेगी, ठीक है। फिर it is estimated that estimated receipts and expenditure. अब ये जो एनुअल फाइनेंस स्टेटमेंट है इसमें क्या क्या होगा, इसमें एस्टिमेट रहेगा रिसिप्ट्स और एक्सपेंडिचर के, सरकार के एस्टिमेट्स और एक्सपेंडिचर कौन पूरे एक फाइनेंशियल ईयर का। और फाइनेंशियल ईयर हमारा कब से स्टार्ट होता है, फर्स्ट अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक हमारा फाइनेंशियल ईयर रहता है, ठीक है। और हर साल एक फरवरी को ये बजट और एक दो फरवरी को हो जाता है ये, एक फरवरी को बजट और उसके पहले आ जाता है इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है। तो यहाँ पे फिर देखिए अभी हम फुल फ्लेजेड बजट की बात करें, हम एंट्री बजट की बात नहीं कर रहे हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। तो जब फुल फ्लेजेड बजट होता है तो उसमें कंटेंट्स क्या आ जाता है, उसमें रेवेन्यू, कैपिटल रिसिप्ट्स के बारे में बात होती है, फिर किस तरह से रेवेन्यू को हम खर्च करेंगे, एक्सपेंडिचर हमारा क्या होगा, ये एस्टिमेट करते हैं हम बजट में, ठीक है। और यही जब इकोनॉमिक सर्वे आता है तो हमने कितना खर्च किया है वो हम बताते हैं। फिर है details of actual receipts and expenditure of the closing financial year and the reason for any deficit surplus in that year. क्या डेफिसिट हुआ, सरप्लस हुआ, इन सारे चीज़ों का डेटा होता है उस बजट में, जिसको हम बजट जनरल बजट बोलते हैं और हमारे संविधान जो है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलता है। फिर economic and financial policy of the coming year, और जो साल यानी कि फिर जो एक अप्रैल से स्टार्ट होगा उस ईयर के लिए हम इकोनॉमिक और फाइनेंशियल पॉलिसी वहाँ पे रखते हैं, जैसे कि taxation proposals, prospects of revenue, spending programme, introduction of new schemes और प्रोजेक्ट्स। फिर नेक्स्ट, पार्लियामेंट में जब बजट जाता है तो छः स्टेजेस में बजट गो थ्रू होता है। पहला क्या हो जाता है, पहले तो बजट का प्रेजेंटेशन होता है, फिर उस जनरल डिस्कशन होते हैं उस पर, फिर scrutiny by the department of committees, फिर voting on demands for grants होते हैं, और फिर एप्रोप्रिएशन बिल पास होता है, और फिर उसके बाद में passing of the finance bill pass हो जाता है। ये छः स्टेप्स पार करके फिर हमारा एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो रिलीज़ किया जाता है। Budget division of the department of economic affairs in the ministry of finance is the nodal body. अब ये जो बजट का नोडल बॉडी आपसे पूछा जाएगा वो कौन सा है, तो budget division of the department of economic affairs. क्या है? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स जो किसके अंडर है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर काम करता है, एंड रिस्पॉन्सिबल, और यही प्रिपेयर करता है बजट को। तो हमारे देश का पहला इंडिपेंडेंट इंडिया का आप पूछे तो पहला बजट कब आया था, तो ऑब्वियसली नाइनटीन फोर्टी सेवन में ही आया था। तो ये तो हो गया कि जनरल बजट यानी कि जिस साल अगर इलेक्शन नहीं है तो फिर कौन सा बजट रहता है जनरल बजट, तो उसमें क्या क्या होता है वो हमने आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन उस पर हमने दे दिया आपको। अब हम जानेंगे यहाँ पे क्या है interim budget. तो देखिए, an interim budget is presented by the government either amidst a period of transition or during its final year before general election. अब जो जनरल इलेक्शन होने वाला है उसके पहले जब ये ये बजट जारी किया जा रहा है, ये interim budget है, क्योंकि फुल यूनियन बजट ये कैसे पेश कर सकता है। हो सकता है इलेक्शन के बाद पावर में कोई और पार्टी की गवर्नमेंट आए तो वो अप, पूरे साल का वो अपना बजट बनाएगा ना, यदि अपने हिसाब से बनाएगा ना कि पहले पहले वाली जो गवर्नमेंट है उसके हिसाब से रखेगा। तो इसलिए ये interim budget ही होता है। एंड कंबाइन, जिसमें कि राज्यसभा और लोकसभा के कंबाइंड सेशन होते हैं यहाँ पे। तो ये तो है कि क्या है एग्जैक्टली बजट, तो ये तो आपको बता ही रहे हैं, शॉर्ट्स भी मैंने इस पर बताया था आपको हमने। फिर how does an interim budget differ from a full fledged budget से interim budget कैसे डिफर होता है? तो full budget outline the comprehensive financial plan for पूरे एक साल का जो हो, होता है फुल बजट। लेकिन interim budget कुछ महीनों के लिए बिल्कुल ब्रीफ ओवरव्यू होता है, कुछ महीनों के लिए ये बजट लाया जाता है, ठीक है। फिर interim budget is a stop gap covering government finances for a short period until a new government takes over. जब तक नया गवर्नमेंट बन नहीं जाती तब तक ले ये interim budget यहाँ पे वर्क करती रहती है। It ensures financial continuity during the transition period. अब एक गवर्नमेंट से दूसरी गवर्नमेंट में बदलाव हो रही है तो इस जो ट्रांजिशन पीरियड है उसके बीच में ये फाइनेंशियल कंटिन्यूटी हमारा बना रहे, वरना पूरा देश तो ठप पड़ जाएगा, वर्क ही नहीं होगा। फिर देखें, लेकिन आखिर हमें interim budget की ज़रूरत है क्यों? तो इसलिए ज़रूरत है क्योंकि ये जो गैप होता है between the end of financial year on thirty first March and the formation of new government. अब हमारा जो फाइनेंशियल ईयर तो इकतीस मार्च को शुरू हो जाए, इकतीस मार्च को यानी कि ये फाइनेंशियल ईयर ख़त्म हो जाएगा, अगला फर्स्ट ऑफ अप्रैल से अगला जो है वो फाइनेंस यदि फाइनेंशियल ईयर शुरू हो जाएगा। तो और हमारा जो हो सकता है कब तक, मई या जुलाई जुलाई में जो है ये, ये हमारा जो फुल फ्लेज बजट बजट आए, यानी कि जब गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो जाए उसके बाद, तो उस वक्त में हमारे जो मशीनरी है, पूरा सिस्टम जो है सरकार का, वो कैसे काम करेगा। The temporary budget is crucial for uninterrupted government functioning, managing expenses during this interim period. समझे? तो इसलिए ही हमें interim budget की ज़रूरत होती है। और क्या है, what's typically included in an interim budget. Interim budget में क्या इंक्लूड रहता है? तो हम एस्टिमेट करते हैं शॉर्ट टर्म के लिए सरकार की spending, revenue, fiscal deficit, financial performance and projection. It's also an opportunity for the current government to present its economic achievements and plans, influencing public opinion before election. समझ गए? यानी कि ये भी एक अपॉर्चुनिटी है, ये जो रूलिंग गवर्नमेंट है उसके लिए अपॉर्चुनिटी होती है कि वो ऐसे इकोनॉमी अचीवमेंट्स अपना प्रेजेंट करे, प्लान्स ऐसे प्रेजेंट करे जिससे कि वो अपने पब्लिक ओपिनियन को इन्फ्लुएंस किया जा सके, ताकि इलेक्शंस में उन्हें वोट मिल सके।
कि दोबारा पावर में आने के लिए, ठीक है। तो ये अपॉर्चुनिटी भी होती है और लिटिल बिट interim budget के जैसा ही, मतलब एक तरह से कहो कि interim budget में ही इनकॉर्पोरेट रहता है, इंक्लूडेड रहता है वोट ऑन अकाउंट, ठीक है। ये भी उसी तरह। नेक्स्ट है, आप समझोगे what can't be included in an interim budget, क्या interim budget में नहीं हम डाल सकते हैं या सरकार नहीं कर सकती है। तो to avoid influencing voter decisions और burdening the next government, it excludes major policy changes और न्यू स्कीम्स। देखिए ये भी चीज़ें हैं कि इलेक्शन कमीशन के गाइडलाइंस हैं जो रेस्ट्रिक्ट करती है कि such inclusions to maintain fairness during the election. Election commission कहता है कि आप फेयर रहिए, क्योंकि अगर रूलिंग गवर्नमेंट चाह लेगी तो इतने साद इतने सारे प्रलोभन अपने बजट में अनाउंस कर देगी कि दूसरी पार्टी तो जीतने के मुश्किल ही है। तो एक फेयरनेस होना चाहिए, एक फेयरनेस मेंटेन होना चाहिए। तो इसलिए ये जो है, भले ही एक अचीवमेंट्स और प्लान्स अपने इकोनॉमिक अचीवमेंट्स वहाँ पे interim budget में डालेगी, मतलब कि आज का जो बजट आप देख रहे हो इसमें क्या आ, सरकार ने मेनली पहले के जो पाँच साल के हैं उन पाँच सालों का अचीवमेंट्स हमने क्या क्या किया है और किस तरह से हमारा क्या व्यू पॉइंट है, क्या आइडियोलॉजी आगे हम किस तरह से डेवलप करेंगे, क्या करेंगे, इस तरह से चीज़ें कुछ यहाँ पे ब्रीफ में सरकार देती है, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्रलोभन यहाँ पे नहीं दे सकती है, ये इलेक्शन कमीशन का गाइडलाइंस है। The ruling government is ruling government is also not allowed to present economic survey with interim budget. अब देखें तो इकोनॉमिक सर्वे नहीं प्रेजेंट कर सकती है, इसलिए इकोनॉमिक रिव्यू आया है इस बार, और ऐसे वैसे ऐसे ही दो तीन पेज का बस इकोनॉमिक रिव्यू दिया गया है, उसमें कुछ ज़्यादा नहीं दिया गया है, ठीक है। तो ये भी इकोनॉमिक सर्वे भी प्रेजेंट नहीं कर सकते। ये सब प्रेजेंट होगा इलेक्शंस के बाद, जो भी गवर्नमेंट फॉर्म होगी, ये चीज़ें। फिर है कि so when will the full union budget be release. अब आपका सवाल ये भी होगा कि फुल यूनियन बजट कब रिलीज़ होगा। तो पिछले साल यानी कि पाँच साल पहले की बात, दो हज़ार उन्नीस की बात अगर करें तो पाँच जुलाई को ये बजट आया था, फुल फ्लेज बजट, ठीक है। तो उसी तरीके से इस बार भी उसी के लगभग में जुलाई के ही लगभग में आने वाला है। Meanwhile the interim budget follows the same timeline as a regular budget. Regular budget जो एक फरवरी को आता है, उसी तरह से interim budget को भी एक फरवरी को लाया जाता है। And this timing allows the government to prepare for the financial year starting in April despite being an election phase. तो ये भी है।
और वोट ऑन अकाउंट आपको हमने बता दिया, interim budget is a broader financial outline for a few months. Interim budget क्या है? interim budget और वोट ऑन अकाउंट में बहुत ही एकदम माइन्यूट सा डिफरेंस आपको दिखेगा कि जो interim budget है वो कुछ महीनों के लिए होता है, वहाँ तक कि जब वोट ऑन अकाउंट के देखें तो is a more focus tool है for immediate expenses typically passed without a detailed parliamentary debate that accompanies a full budget. यानी कि एक प्रलोभन दिया जाएगा वोट ऑन अकाउंट में, क्योंकि अब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसे निकालने के लिए आपको पहले तो पार्लियामेंट में डिस्कशन वगैरह करिएगा ना, डिबेट वगैरह करिएगा ना। लेकिन यहाँ पे क्या होता है वोट ऑन अकाउंट में, क्योंकि अभी तो डिस्कशन वगैरह पार्लियामेंट वगैरह सेशन वगैरह हो, होगा नहीं, तो अभी वोट ऑन अकाउंट में गवर्नमेंट जो है वो सपने दिखा दिखाती है कि ये चीज़ हम अति करेंगे, ये चीज़ करेंगे, ये और ये चीज़ें हम कर देंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही माइन्यूट सा डिफरेंस आप समझिएगा interim budget और वोट ऑन अकाउंट में। तो यहाँ से तो क्या interim budget ज़रूरी है? देखिए, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है, interim budget के बारे में कुछ भी नहीं लिखा है, लेकिन it's a practical tradition में देखा गया कि आखिर कैसे चलाया जाएगा। एक प्रैक्टिकली ये भी आप खुद ही सोच सकते हो, अब जब जान गए तो आपको खुद ही लग रहा होगा कि हाँ ये बात सही है। जब बजट नहीं आएगा तो फिर फाइनेंशियल ईयर वर्क करेगा कैसे, वो जो भी एक महीना दो महीना जो वर्क हो, होगा वो पूरा सिस्टम वर्क करेगा कैसे, किस आधार पे करेगा, ठीक है। तो इसलिए it allows outgoing governments to responsibly manage the nation's finances during elections periods, ensuring a smooth administration operations until the new government is ready to present its full budget. तो आप समझ गए vote on account, interim budget. हमने interim budget पूरा डिटेल में आपको बता दिया, एक एक बात बता दिया है, कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अब हम आ जाते हैं अपने न्यूज़पेपर डिस्कशन में। तो हमें बहुत ज़्यादा यहाँ पे आज देखना नहीं है, क्योंकि आप आप समझ ही रहे हो कि हमारे हमारा एग्ज़ाम सितंबर में है और सितंबर से पहले आप देख ही रहे हो जुलाई में आपका जो है फुल फ्लेज बजट आ जाएगा। तो ऑब्वियसली हम वही पढ़ेंगे, वही वहीं से आपको सवाल भी पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे है कि committed to turning the eastern parts of India, यहाँ पे सीतारमन जी ने बोला है, she has also made it a point to emphasize that government is committed to turning eastern parts of India, Bihar, Jharkhand, West Bengal, Odisha, Chhattisgarh into the growth engines of economy in the coming Amrit Kaal. Amrit Kaal आपको पता होगा दो हज़ार बाईस से दो हज़ार सैंतालीस तक ये जो पीरियड है इसको अमृत काल कहा जा रहा है। तो इसमें आ, कहा कि ईस्टर्न पार्ट बिल्कुल ही एक डेवलप्ड यानी ग्रोथ इंजन बनेगा। ईस्टर्न पार्ट में जैसे बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़, ये सबको बोला गया है। फिर अगर आगे आते हैं तो नेक्स्ट में committee will study fast population growth. तो फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि एक हम कमेटी बनाएंगे जिसमें फास्ट पॉपुलेशन ग्रोथ और डेमोग्राफिक जो चेंजेज हो रहे हैं उसको स्टडी करेगा। तो जब इन्होंने बोला है कि अभी तक कोई ऐसा है नहीं जिसमें स्टडी हुआ है, इस ग्रोथ का स्टडी नहीं हुआ है, लेकिन उनको लगता है कि हमारी पॉपुलेशन बहुत ही फास्ट ग्रोथ हो रही है और हमारा डेमोग्राफिक चेंजेस बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए हमें वो चीज़ करना है। क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। The minister's speech suggested there has been a fast population growth in the country, though there is no accurate data. अब कोई एक मिनिस्टर खुद ही बोल रही हैं कि एक्यूरेट डेटा जब नहीं है तो वो खुद ही ये सजेस्ट कर रही हैं कि ये फास्ट पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो फास्ट ग्रोथ हो रहा है। क्योंकि एक sample register registration systems S R S का रिपोर्ट दो हज़ार बीस में जब आया था तो उसने बताया था कि टोटल फर्टिलिटी रेट यानी कि एवरेज नंबर ऑफ चिल्ड्रेन एक वीमेन अपने लाइफ टाइम में कितने पैदा कर सकती है, तो उसमें देखा गया था कि भारत में अब दो से यानी कि टू पॉइंट वन आइडियल है, इससे घट के टू आ गया, यानी हमारे आइडियल से भी कम हो गया है, यानी कि दो हज़ार उन्नीस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये एक डेटा आया था जब ये बताया जा रहा है कि हमारी पॉपुलेशन फास्ट ग्रोइंग नहीं हो रही है, बल्कि धीरे धीरे अब ये ड्रॉप हो रही है, कम होने जा रही है। क्योंकि एक आइडियल सिचुएशन है कि बैलेंस रहे पॉपुलेशन, अगर बैलेंस रहना है तो टू पॉइंट वन का ये होना चाहिए, अदर अदरवाइज इससे कम हुआ तो यानी, और ये बता रहा है सर्वे कि ये टू पॉइंट वन नहीं बल्कि दो हो गया है, तो ये तो हमारा ग्रोथ और कम हो रहा है। तो फिर सीतारमन जी ने कैसे ये एस्टिमेट किया कि fast population growth and demographic changes हो रहे हैं। ठीक है, तो ये एक हिंदू ने ये लिखा है, तो ये देखिएगा। फिर यहाँ पे बताया जा रहा है inclusive innovative sign of community. Prime Minister Modi ने बोला है कि Modi government will prepare present the full budget July after the Lok Sabha poll. तो इस चीज़ के भी बात हो रही है। फिर net zero gain for job guarantee, जॉब गारंटी स्कीम, जो जॉब गारंटी स्कीम में कौन सा है? मनरेगा, ठीक है। मनरेगा में हर हर दिन का एक काम दिया जाता है ना, तो करीबन तीन महीने का शायद काम दिया जाता है इसमें। तो उसके लिए किया गया है छब्बीस हज़ार रुपये, यहाँ पर दिख, दिखा है कि छब्बीस हज़ार रुपये यहाँ पे इसमें हज़ार करोड़ रुपए मतलब पिछले फाइनेंशियल ईयर के कंपेयर में ये बढ़ा है। लेकिन अगर रिवाइज एस्टिमेशन की बात करें तो ये नेट गेन अगर देखा जाए तो बिल्कुल ये ज़ीरो ही है, यानी कि कुछ भी ज़्यादा बढ़ा नहीं है, ये यहाँ पे कहा जा रहा है। फिर है marginal rise allocation for farming, fisheries, school, higher education departments get more money in interim budget. और बाकी fertilizer subsidy set to date decline, food subsidy sees increase. Food subsidy बढ़ा दिया गया, फूड में ज़्यादातर सब्सिडी यहाँ पर दी गई है। और आगे देखिए तो ASHA Anganwadi staff get health cover, ठीक है, बहुत ज़्यादा इसमें देखना नहीं है। हाँ, ये एक चीज़ देख सकते हैं, यूविन प्लेटफॉर्म जो कि मैनेज करता है for managing immunization at intensified efforts. तो हमारा एक मिशन इंद्रधनुष चलता है ये बच्चों के लिए और जो प्रेग्नेंट वीमेन है यानी कि जो माँ हैं उनके लिए ये चलाया जाता है मिशन इंद्रधनुष, इसके थ्रू टीका लगाया जाता है। फिर है लखपति दीदी स्कीम का टारगेट जो है वो बढ़ाया गया है। और लखपति दीदी स्कीम है क्या भारत सरकार का? तो बेसिकली जो सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी हुई जो वीमेन हैं, महिलाएं हैं, उनको ट्रेन करना है ताकि वो एक सस्टेनेबल इनकम एक लाख तो कम से कम एक साल में एक लाख रुपया तो कम से कम कमा ही सके। By setting up micro enterprises within their villages. गांव में ही माइक्रो एंटरप्राइजेज कुछ छोटा मोटा जो भी काम वो कर सकती हैं उस उसमें उनको लगाया जाए जाएगा, उनके लिए उनको हेल्प किया जाएगा इस लखपति दीदी स्कीम के थ्रू। तो यहाँ पर target for training Lakhpati Didi would be increase. तो यहाँ पर कहा गया है इस बजट में, interim budget में, कि जो दो करोड़ हम ट्रेन करते थे, दो करोड़ लखपति दीदी को, अब हम तीन करोड़ लखपति दीदी को ट्रेन करेंगे ताकि वो एक लाख कम से कम साल भर में तो कमा सकें। तो ये लखपति दीदी स्कीम है। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें जानने हैं। New scheme for bio manufacturing, bio foundry on the cards, इसके लिए नया नया स्कीम लाया जाएगा। New scheme for bio manufacturing and bio foundry to provide environment friendly alternatives such as biodegradable polymers, bioplastics, biopharmaceuticals and bio agri inputs, ये चीज़ें करी जाएगी।
फिर है expert bank plan P M A Y rural, यानी कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण have addressed positive comments, तो ये स्कीम्स भी आपको देखना है, इसको ज़रूर देखिएगा। फिर one crore homes to get free power via solar panels, तो ये एक करोड़ घर जो हैं वो फ्री सोलर पावर मिलेंगे उनको, किसके थ्रू, तो electrified via roof top solar installation, यानी कि तीन सौ यूनिट का जो बिजली फ्री होगा through roof top solar installation. One crore households will be enabled to obtain up to three hundred units of free electricity every month. हर साल मतलब हर महीने तीन सौ यूनिट जो है बिजली फ्री हो जाएगा जब आप घर पे सोलर पैनल लगाओगे और उससे बिजली उत्पादन करोगे, घर का जो बिजली है वो इससे काम करोगे। तो करीबन आप यहाँ पे कहा जा रहा है कि एनुअली आप पंद्रह हज़ार से अठारह हज़ार रुपये का बेनिफिट आपको मिलेगा। यहाँ तक कि अगर वो जो आप सोलर पैनल लगा रहे हो घर के ऊपर, वो अगर आपके घर के इस्तेमाल करने से ज़्यादा बिजली है तो selling of the surplus to the distribution company, जो कंपनी बिजली से डिस्ट्रीब्यूट करती है उस कंपनी को आप बेच बेच दो, उसके बाद वो उससे भी आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो ये एक सूर्योदय स्कीम है भारत सरकार का, तो ये भी याद रखिएगा। फिर अगर आगे देखें तो थ्री इकोनॉमिक रेल कॉरिडोर्स बनेंगे, तीन इकोनॉमिक रेल कॉरिडोर्स बनने वाले हैं, interim budget में ये बताया गया है, ठीक है। मोस्टली पहले के जो भी स्कीम्स हमने आपको दिखाया, कुछ कुछ स्कीम्स लखपति दीदी वगैरह, ये सब पहले के स्कीम्स हैं, इन्हीं स्कीम्स को थोड़ा बहुत इम्प्रोवाइज़ किया गया है या फिर उस स्कीम्स को बताया गया है कि हम ये ये स्कीम चला रहा है, ये इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे। आप समझ रहे हो interim budget में यही होता है। फिर एक बजट से अलग न्यूज़ है, Karnataka plan digital detox initiative with game developers, क्योंकि आजकल के जो बच्चे हैं वो काफ़ी ज़्यादा गेम में, ऑनलाइन गेमिंग में बिल्कुल इन्वॉल्व रहते हैं पूरा टाइम। तो कर्नाटका गवर्नमेंट कह रही है कि हम एक प्लान्स करेंगे जिसमें कि डिजिटल डिटॉक्स इनिशिएटिव हम चलाएंगे in collaboration with the all India जो गेम डेवलपर्स फोरम है उसके साथ, All India game developers forum के साथ ये कोलैबोरेट करके डिजिटल डिटॉक्स इनिशिएटिव, जिससे कि बच्चों को आदत वो छुड़ाया जाए। इसका एक ही टारगेट होगा कि to spread awareness about the ills of about the ills of the spending too much time in the digital world and instead create an environment of responsible gaming. बहुत ज़्यादा टाइम डिजिटल वर्ल्ड में करने के बजाय एक रिस्पॉन्सिबल तरीके से गेमिंग में टाइम दो, इस पे यहाँ पे काम किया जाएगा। देखिए निमहांस आपको बेंगलुरु में मिलेगा ये हॉस्पिटल, ये मेंटल मतलब माइंड का ये हॉस्पिटल है और बहुत बड़ा हॉस्पिटल है ये निमहांस, पूरे इंडिया इंडिया भर में ये टॉप है।
क्योंकि निमहांस का फुल फॉर्म ही अगर आप देखोगे तो यहाँ पे है कि National Institute of Mental Health and Neuro Sciences medical school है यहाँ पे, ठीक है, निमहांस। तो ये चीज़ें आपको एक याद रखनी है। और बाकी इसमें तो शायद अब कुछ न्यूज़ है नहीं, ठीक है। आज पूरा का पूरा वो interim budget से ही था। और आपको पता है अगर सेवेंटी एथ bpsc की प्रिपरेशन कर, हाँ अगर आप जुलाई से पहले किसी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो, जैसे यूपीएससी या you UPSC या यूपीपीसीएस की अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो interim budget थोड़ा सा देख ज़रूर लेना, क्योंकि इसमें interim budget से हो सकता है सवाल पूछ ले, ठीक है। या फिर यूपीएससी भी, ये भी मई महीने में होगा, हाँ सात छब्बीस मई को होने वाला है, तो इससे भी ये सवाल पूछ लेगा अगर इसकी प्रिपरेशन कर रहे हो तो। और बाकी बीपीएससी कर रहे हो सेवेंटी एथ की तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। India increasing allocation for Maldives. अब मालदीव्स से आजकल आपको देख आपने देखा होगा मालदीव्स के साथ काफ़ी ये चल रहा है कि मालदीव्स काफ़ी क्रिटिसाइज़ कर रहा है इंडिया को, बिल्कुल वो पसंद, न्यू गवर्नमेंट वहाँ पे जब से चेंज हुआ है। लेकिन हमने अपने बजट में मालदीव्स के लिए चार सौ करोड़ से पहले चार सौ करोड़ था एलोकेशन, हमने बढ़ाकर सात सात सौ सत्तर पॉइंट नाइन करोड़ कर दिया है। यहाँ पे आप देखोगे, और ये इंडिकेट करता है कि India is increasing, this indicate that India is increasing investment in the archipelago nation. क्योंकि हम इस <laughs> एक तरह से कह सकते हैं ना कि आ, कुछ छोड़ भी नहीं, कुछ चीज़ ऐसे होते हैं जिसको हम ना ही इग्नोर कर सकते हैं और ना ही पूरी तरीके से वो अपनाया जा सकता है। तो उस तरीके का चीज़ें हैं, क्योंकि ऐसे स्ट्रेटजिक लोकेशन में मालदीव्स है ना कि ये इसका बेनिफिट उठाता है। और इंडिया आ, इंडिया चाइना और यूएसए का ये बेनिफिट बहुत ज़्यादा लेता है इस तरह से, इस तरीके से करके। इस तरह के जो भी छोटे छोटे जो आइलैंड्स कंट्री है ना इंडियन ओशन में, वो इसका बेनिफिट उठाना चाहते हैं। तो ये था। और अगर देखें तो हाँ, एक लास्ट आर्टिकल ये है, यहाँ पे देखिए, government invites Champai to form government, Hemant in judicial custody. तो आपको पता होगा झारखंड के हेमंत, जो former chief minister Hemant Soren हैं, उनको ईडी ने अरेस्ट कर लिया है, जुडिशियल कस्टडी में है वो फ़िलहाल। तो फ़िलहाल एक चंपई सोरेन हैं उन्हीं की पार्टी के, उन्हें leader of the leader of the party चुना गया है। तो ये शायद अब इनको गवर्नमेंट ने, वहाँ की गवर्नर जो है राज्यपाल झारखंड के, उन्होंने इनवाइट किया है कि आप सरकार बनाइए, तो ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या जानना है, तो आप उठाओ लक्ष्मीकांत, ठीक है, वहाँ से आप देखो गवर्नर, क्योंकि गवर्नर से ना बीपीएससी में सवाल बिल्कुल फेवरेट ही है गवर्नर।
तो यहाँ गवर्नर चैप्टर उठाओ, गवर्नर का आर्टिकल देखो, गवर्नर गवर्नर का फंक्शन देखो, गवर्नर के पावर देखो, क्या क्या गवर्नर कर सकता है वो देखो। फिर जब एक बिल पास होता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो वो बिल जब गवर्नर के पास जाता है उसके बाद गवर्नर के पा, के पास क्या क्या पावर होती है। जब कोई जो सरकार बनानी होती है उस वक्त, यानी कि जब मान लो कि अभी तो खैर जनरल इलेक्शन नहीं हुआ स्टेट, यानी जब स्टेट इलेक्शन होता है उसके बाद आ, उस यानी कि जब स्टेट इलेक्शन हो गया उसके बाद सरकार बनाने का जब टाइम है उस दौरान में गवर्नर का क्या क्या पावर होता है, ये सारा कुछ पढ़ो, ठीक है। बिल्कुल स्मूल स्पून फीडिंग यहाँ पे नहीं करने वाला मैं, आप इसको लक्ष्मीकांत से पढ़िए। और एक, क्योंकि आप यहाँ पे अगर एक बार पढ़ोगे ना तो आपको यहाँ से मज़ा आ जाएगा। और हाँ बिल्कुल इसका नोट्स भी तैयार करना, क्योंकि इससे आपको मेंस में पूछने वाला है, ठीक है। तो अब नहीं है, अब कोई कोई न्यूज़ नहीं है, बाकी स्पोर्ट्स वगैरह ये सारा कुछ। चलिए चलिए तो फिर मिलते हैं हम bpsc ज्ञान के अगले वीडियो में। Thank you for watching, जय हिंद। अब मैं थोड़ा सा जल्दी डिस्कशन लाने की कोशिश करूँगा, इतना लेट नहीं होगा।